Hello dear students, last minute tip of your physics exam. आपको इसमें जो लास्ट ईयर जो सैंपल पेपर डाला हुआ है, सैंपल पेपर डाला हुआ है, वो सैंपल पेपर ज़रूर कर लें। तो इसमें मैं ये 25 क्वेश्चंस हैं, 25 क्वेश्चंस हैं सैंपल पेपर के मैंने यहाँ पे लिए हैं, वो आप ज़रूर करें, ठीक है। 25 क्वेश्चंस ऑफ सैंपल पेपर है ये, ठीक है। सो HBSE ने सैंपल पेपर के, तो इसी से रिलेटेड आएगा एग्जैक्टली, ठीक है। ये आपका एक पैटर्न है कि 5 से 6 क्वेश्चन जो रिपीट हो रहे हैं, जो सैंपल पेपर में गिवन है, अलग-अलग सेट में रिपीट हो रहे हैं, जैसे कि unit of specific resistance, graph between V and I, जैसे कि हमारे पास, लेकिन इसमें ध्यान रखा है कि जनरली हमारे पास वाई एक्सिस के अलोंग क्या है, हमारे पास रिप्रेजेंट आई कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आई रहेगा और यहाँ पे वी रहेगा, ठीक है। तो फिर इसमें आंसर क्या आ जाएगा, कोट आ जाएगा। इसी तरह से आपका ये पाथ जो है इलेक्ट्रिकल फील्ड में, आपका मैग्नेटिक फील्ड में आपका अगर परपेंडिकुलर एंटर करता है तो किस तरह का पाथ रहता है, सर्कुलर पाथ रहता है, ठीक है। तो ये मैंने माइनर से कुछ हो सकता है इसमें किसी में चेंजेस हो। ये आपका फोर्स वाला है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये आपका आपका इंडक्टेंस से है क्वेश्चंस। नेक्स्ट आपका कंजर्वेशन ऑफ, ये आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मिराज फेनोमेना आपका क्या है, टी आई आर का है, ठीक है। ये आपका लेंस फॉर्मूले पे है, ठीक है, बाय, ठीक है, ये लेंस फॉर्मूले पे है, ठीक है। तो ये हमारे पास one by F is equal to आपका N refractive index one minus, ये हमारे पास one by R one minus one by R two, ठीक है। ये लेंस फॉर्मूले से आपका लेंस मेकर फॉर्मूला है उससे है। ये मिनिमम डेविएशन से क्वेश्चन आपका, ये आपका स्पीड ऑफ लाइट है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से आप कैलकुलेट कर लेंगे इसको। ये आपका एमिशन से है, तो डी ब्रोगली वेवलेंथ में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पूछ रखा है, ठीक है। तो ये आप एग्जैक्टली वही कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास ये क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो ये 25 क्वेश्चंस हैं जो सैंपल पेपर्स में गिवन थे, तो इनको एक बार अच्छे से आप कर लें। इन्हीं से रिलेटेड माइनर सा स्टेटमेंट में चेंज होकर के क्वेश्चंस आने वाले हैं, 5 से 7 क्वेश्चंस रिपीट होंगे इससे। Thank you very much, best of luck for your exams.